असलाम लेकुम विवर्ज कैसे हैं आप सब आई होब आप सब खारियत से होंगे तो जनाब आज की जो वीडियो है मैं अन्बोक्सिंग करने वाली हूँ अब आप पूछेंगे सिलिकॉन आईज काफी लोगों को पता होगा और काफी लोगों को नहीं पता होगा तो यह तो अन्बोक्सिंग करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी तो बहुत सारे लोगों ने इंस्टाग्राम पे यूट्यूब पे और फेस्बुक पे जो है इसकी एडवर्टाइजिंग देखी होगी और मैंने यह इसलिए मंगवाई है ताकि आप लोगों को पता चले कि यह किस परपरस के लिए है और हमें यह मंगवानी चाहिए या नहीं ठीक है हमें पैसे जाया करने चाहिए या नहीं यह अब मैं आपको जो है वीडियो में बताऊंगी तो हम इसकी कर रहे हैं करने अन्बॉक्सिंग अचा मैं बता दूँ कि यह मैंने यू-कैन-bी की वेबसाइट से मंगवाई है ठीक है यह आपको अभी पाकस्तान में जो है न दो जगा से मिलेगी एक तो काशिस से और दूसरी यू-कैन-bी से ठीक है तो मैंने यू-कैन-bी से मंगवाई क्युकि म है ले जनाब यह है इसमें सेम टू सेम ठीक है अच्छा अब मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों को आई मेकप करना होता है न वो बड़ा मतलब अब हमें हर डाइम घर में प्रैक्टिस करने के लिए कोई बंदा या बंदी नहीं मिलती लाइनर लगाने के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ती है तो इंशाला मैं आपको जो है इसके उपर किस तरह आपने क्रीज बनानी है किस तरह आपने क्या करना है यह पूरा इसके पोर्स आप देख रहे हैं इन्होंने पोर्स बनाए हुए हम इस पर पूरा करेंगे वर्क आपको बताऊंगी अगर आप लोग यह मंगवाते हैं तो मैं कोई अड़िटाइजिंग नहीं कर रही हूँ ज़स्ट आपको बता रही हूँ कि जो बहने घर में बैठी हैं और प्रैक्टिस करना चाहा रही है और प्रैक्टिस के लिए उन्हें कोई मिल ले रहा तो फिर वो यह मंगवा सकती है otherwise मैंने तो यह स्टूडेंट की प्रैक्टिस के लिए मंगवाया कि अच्छा चलो जो है स्टूडेंट्स मेरी जो है इस पर कर लेंगी आइपरो के लिए इनोंने यहां लाइने दी हुई है ठीक है ताकि आप आइपरो खुद अपनी मर्जी से गोल लंबी चोड़ी जैसी बनाने चाहें लेकिन फ्रेंट उन्होंने बना दिया है अगर आपको यह नजर आ रहा हो तो फ्रेंट उन्होंने बना दिया है ठीक है आइबरो भी आपको खुद बनानी होगी इसकी शेव यह देखें जरा इस पर बिल्कुल हलका सा कलर था लेकिन एक सीज मैं यहां पर आपको बताती चलूं कि जो इतना तेज पिगमेंट यह पकर रहा है इस पर इतना पिगमेंट नहीं था ठीक है इस पर इतना पिगमेंट नहीं था लेकिन फिर भी पिक अप किया है लेकिन रियल आइस पर इस तरह जो है शेड जो है वह जल्दी से पिक नहीं क नहीं लग रहा लेकिन जब मैंने यहां ट्राइ किया तो फॉर्ण से शेड लगना शुरू हो गया अच्छा यहां मैं आपको अब इसकी कीमत बता दूं कि मुझे यू कैन बी की बिर मैं पर पर रेखे देशमिंट में में और यहां अलबता मैं इसे काम में लाओंगी स्टूडेंट्स के, ताकि उनको इस पे थोड़ी सी प्रैक्टिस हो सके, जो मेरे पास आ रही है, ठीक है, तो बाकी ये है, लाइनर की प्रैक्टिस पे करवाई जा सकती है, और जिनको ब्रॉशिस पकड़ने में प्राब्लम है, काम नहीं क करना आता, डारेक्ट आइज नहीं मिलती है, और लाइनर लगाने के लिए भी होता है कि आंखों में पानी आ गया, ये हो गया, वह हो गया, ठीक है, जिनके पास इतने पैसे हैं, जो अफॉर्ड कर सकते हैं, और प्रैक्टिस करना चाहते हैं, वह ले ले लें, बाकी लोग पैसे जयानी करें, बहुत महंगी है, तीन हजार पानसो की भी महंगी है, बहुत महंगी है, इतना कुछ इसमें है नहीं, लेकिन बहुत महंगी है, खैट चले कोई बाद नहीं, मैंने आपको बता दिया है, जो अफॉर्ड कर सकते हैं, जिनको लगता है कि हमें प्रैक्टिस इसका, यह भी आपको दिखा देते हैं, औरे वाँ, इसमें तो दो निकला है, दो पेर निकला है, चले, फैर कुछ तो फाइदा हुआ, तीन हजार पानसो भरा था, दो पेर निकला है, लेकिन बिल्कुल हलके फुलके पेर हैं, यह पार्टी वेर में लगा जा सकते हैं, ब् लेशिस अब कुछी यह वितुची अब कि अचिंग इसमें चिपकाहट है, तो इस पेर लेशिस भी लग सकती हैं, क्योंकि मैंने देखा था, यह लगा झाल से, मुझे और लेशिस लगाना मुझे लग रहा है, थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन लग जाएंगी, लग हैं देखें ठीक है इस तरह जी इस पर लेशी भी लग जाती है चला इंशाला इस पर हम आपको बहुत जल्दी वीडियो बना के देंगे और इसी पर मैं आपको लाइनर लगाना पर सिखाऊंगी ठीक है क्योंकि लड़कियों की आँखों में पानी आजाता है तो यहां पर मै क्यासे भरें इसको हम काम में लेके हैंगे इंशाला ठीक है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी लाइक और शेयर करना ना पूलिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक यू फर वचिंग अला हाफिज